बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Today's topic of discussion is drugs inhibition of cell wall synthesis. Okay, तो सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर को कवर करने वाले हैं और ये पार्ट वन वीडियो है। मोस्ट प्रोबेबली इस वीडियो के अंदर हम penicillins को कवर करेंगे। जो तमाम सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर्स होती है, बैक्टीरिसाइडल होती है, उनको दो कैटेगरी के अंदर डिवाइड करते हैं, बीटा लैक्टेम और non beta lactam. Beta lactam ऐसी एंटीबायोटिक्स होती है जिनके स्ट्रक्चर के अंदर बीटा लैक्टेम रिंग होगा, जिसके अंदर पेनिसिलिन है, सेफलोस्पोरिन है, मोनोबैक्टेम है, कार्बापेनिम्स है और बीटा लैक्टेमेस इनहिबिटर होते हैं। मोनोबैक्टेम के अंदर सिर्फ एक ही रिंग होगा, बल्कि बाकी सब के अंदर पेनिसिलिन के अंदर, सेफलोस्पोरिन के अंदर, कार्बापेनिम्स के अंदर दो दो बीटा लैक्टेम रिंग होते हैं। ओके, पेनिसिलिन पेनिसिलिन का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होता है? Penicillin cytoplasmic membrane binding protein या पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन उसके साथ बाइंड करती है और उसको ट्रांसपेप्टिडेज भी बोलते हैं। और ये वाले जो प्रोटीन होती है, ये एंजाइम होता है, ट्रांसपेप्टिडेशन करवाता है। उस ट्रांसपेप्टिडेशन की वजह से पेप्टिडोग्लाइकेन के अंदर क्रॉस लिंकिंग क्रिएट होती है और ये सेल वाल की सिंथेसिस का फाइनल स्टेप होता है। मैकेनिज्म ऑफ रेजिस्टेंस क्या होगा? तीन मैकेनिज्म ऑफ रेजिस्टेंस होती है। पहला मैकेनिज्म ऑफ रेजिस्टेंस है बीटा लैक्टेमेज की प्रोडक्शन, जो कि बीटा लैक्टेम को उड़ा देती है, फॉर एग्जांपल स्टेफिलोकोकस के अंदर और निजेरिया गोनोकोकाई के अंदर। दूसरा है structural changes in penicillin binding protein, ये आती है methicillin resistant Staphylococcus aureus, penicillin resistant pneumococci के अंदर। तीसरा चेंजेस इन पोरिन स्ट्रक्चर, तो ये ग्राम नेगेटिव रॉड के अंदर होती है, सूडोमोनास के अंदर। नेक्स्ट है ओवरकमिंग रेजिस्टेंस और शॉर्ट कमिंग्स होती है। अगर पेनिसिलिन को हम बीटा लैक्टेमेस इनहिबिटर के साथ मिला के देखें तो उनकी एक्टिविटी बढ़ जाती है। फॉर एग्जांपल क्लैवुलैनिक एसिड है, साल्बैक्टेम है, टेजोबैक्टेम है। कुछ पेनिसिलिन एसिड रेजिस्टेंट होती है, उसका म्यूमोनिक है वोडका, वी से पेनिसिलिन वी, ओ से ऑक्सासिलिन, डी से डिक्लॉक्सिलिन, सी से क्लॉक्सिलिन, ए से एमॉक्सिलिन। ये एसिड रेजिस्टेंट पेनिसिलिन होती है, स्टोमक एसिड से डिस्ट्रॉय नहीं होती, बाकी हो जाती है। ओके, कुछ ऐसी होती है पेनिसिलिन जो बीटा लैक्टेमेस रेजिस्टेंट होती है, तो ये होती है मेथिसिलिन, नेफेसिलिन, डिक्लॉक्सिलिन, ऑक्सासिलिन एंड क्लॉक्सिलिन। इसका म्यूमोनिक है कॉन्डम। एंटी सूडोमोनल पेनिसिलिन के अंदर कार्बेनिसिलिन, टिकारसिलिन, पिपारसिलिन, मेजोलोसिलिन, एजलोसिलिन। इसका म्यूमोनिक है C T map. Penicillin G ये सबसे ज़्यादा शॉर्टेस्ट एक्टिंग होती है, ठीक है, और इसके साथ बेंजाथिन और प्रोकेन ग्रुप ऐड करते हैं ताकि इसको हम लॉन्ग एक्टिंग बना सके, ठीक हो गया। और जो बेंजाथिन पेनिसिलिन है, इस वजह से जो बेंजाथिन पेनिसिलिन जी है, ये लॉन्गेस्ट एक्टिंग पेनिसिलिन जी होती है। फार्माकोकाइनेटिक को देखें तो पेनिसिलिन का एक ग्राम 1.6 मिलियन यूनिट के बराबर होता है। मोस्टली ये किडनी से सिक्रेट होती है, रीनल ट्यूबुलर सिक्रेशन से, और इसको इनहिबिट करने वाला प्रोबेनेसिड एसिड होता है। ओके, नेफेसिलिन और ऑक्सासिलिन ये बाइल के अंदर सिक्रेट होती है। एम्पीसिलिन इसके एंटीरोहेपेटिक साइक्लिंग होती है, लेकिन किडनी से एक्सक्रीटेड होती है। बेंजाथिन पेनिसिलिन की हाफ लाइफ दो हफ्ते और सबसे लॉन्गेस्ट एक्टिंग होती है। हाई अगर हम साइड इफेक्ट की बात करते हैं तो फिर फाइव से लेकर सेवन परसेंट इंडिविजुअल के अंदर हाइपर सेंसिटिविटी होती है, ठीक हो गया, जिसमें आपको urticarial skin rashes, anaphylactic reaction देखने को मिल सकते हैं। जीआईटी डिस्ट्रेस ये एम्पीसिलिन की वजह से होता है। जैरिश हेक्सिमर रिएक्शन ये साइफिलिस के ट्रीटमेंट में देखने को मिलता है, ठीक हो गया। क्लिनिकल यूजेस क्या होते हैं?
आ, इसको उन्होंने टेबल से एक्सप्लेन किया हुआ है और ये मेडिको सॉरी मेड नोट्स है, मेडिकल नोट्स है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, इनकी ऐप डाउनलोड कर लेना, आपको नोट्स वगैरह मिल जाएगा। इनकी वेबसाइट भी है W W W dot med notes book dot com. तो पेनिसिलिन नैरो स्पेक्ट्रम और वाइडर स्पेक्ट्रम, वाइडर स्पेक्ट्रम को पेनिसिलिनेज इनहिबिटर के साथ मिला के देते हैं। नैरो स्पेक्ट्रम में penicillinase susceptible penicillin G, penicillin V, जबकि पेनिसिलिनेज रेजिस्टेंट के अंदर नेफेसिलिन, ऑक्सासिलिन होती है। जी और we streptococcal meningococcal infection के लिए और साइफिलस के लिए इस्तेमाल होती है। फार्माकोकाइनेटिक की बात करते हैं तो फिर रीनल एलिमिनेशन होती है, शॉर्ट हाफ लाइफ होती है जिसकी वजह से इनकी डोसिंग काफ़ी फ्रीक्वेंट होती है। लेकिन जो नेफेसिलिन और ऑक्सासिलिन होती है इनकी बिलियरी एक्सक्रीशन होती है और एम्पीसिलिन की एंटीरोहेपेटिक साइकिलिंग होती है। आपको ये भी पता है कि एम्पीसिलिन की वजह से मैकुलोपैपुलर रैश हो सकता है, जीआईटी डिस्ट्रेस हो सकता है, हाइपर सेंसिटिविटी फाइव से लेकर सिक्स परसेंट लोगों के अंदर और सूडो मेम्ब्रेनस कोलाइटिस वगैरह भी हो सकता है, ठीक है। जबकि वाइडर स्पेक्ट्रम के अंदर अमाइनो पेनिसिलिन के अंदर एम्पीसिलिन है, अमोक्सिलिन है, पिपारसिलिन है, टिकारसिलिन है, जिनकी ज़्यादा एक्टिविटी होती है ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के अंदर। और तमाम पेनिसिलिन, तमाम सेफलोस्पोरिन बैक्टीरिसाइडल होती है। ओके, तो इस वीडियो के अंदर हमने penicillins को कवर कर लिया है इन नोट से। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। Thanks for watching this video.